हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Technical Support में। मैं आपको आज aadhar card इंटरनेट से कैसे डाउनलोड करते हैं वो मैं दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, ई आधार टाइप करना है। ई आधार का मेन वेबसाइट ओपन कर लेना है। मेन वेबसाइट ओपन करते ही आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। माई आधार पे जाना है, यहाँ पर डाउनलोड आधार पे क्लिक करना है। डाउनलोड आधार पे क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। या तो आधार नंबर से आप अपना aadhar card download कर सकते हैं, या तो एनरोलमेंट आईडी अगर आपके पास हो तो वो डाल के कर सकते हैं, <clears throat> या तो आपके पास वर्चुअल आईडी होगी वीआईडी नंबर, या तो उससे आप कर सकते हैं। तो मैं आपको आधार नंबर से करके दिखाता हूँ। आधार नंबर, इसमें बारह डिजिट का आधार नंबर डाल लें, फोर सिक्स, ये आधार नंबर मैंने डाल दिया। याद रखिएगा, I want masked आधार, मतलब अगर आप यहाँ पर मास्क पे टिक करते हैं तो आपका आधार कार्ड क्रॉस करके प्रिंट होगा। समझ रहे हैं? चार के चार डिजिट दिखाई देंगे, बाकी के दिखाई नहीं देंगे। तो याद रखिएगा यहाँ पर मास्क पे टिक नहीं करना है। यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है, you C P L C, ध्यान से कैप्चा डालें, सेंड ओटीपी। ये ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे चला गया। यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट का, डिजिट का वन टाइम पासवर्ड मिलेगा। आपको यहाँ पर ओटीपी डाल देने हैं, ये भी जो भी ओटीपी हो आपका, यहाँ पर ओटीपी डाल देने हैं और यहाँ पर यस करके ये आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ से मैं ओटीपी डाल के आपको दिखा देता हूँ। मैं ओटीपी आपको यहाँ पर आपको ओटीपी डालने हैं, मैं ओटीपी आपको डाल के दिखाता हूँ। यहाँ पर आपने टिक कर लेना है और वेरीफाई एंड डाउनलोड, ये आपका डाउनलोड हो गया। अब इसको ओपन कैसे करना है, आपको आधार नंबर के स्टार्टिंग के फोर डिजिट कैपिटल अक्षर में लिखने हैं, बाकी आपके डेट ऑफ बर्थ की ईयर लिखने हैं। ठीक है, जैसे राम लिखना है तो आर ए एम राम, और उसके बाद उसके बाद आपको उन्नीस सौ अस्सी ऐसे करके लिखना है। Okay okay, thank you so much.